कि कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं, जीता वही जो डरा नहीं। जी हाँ, कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं, जीता वही जो डरा नहीं। लक्ष्य कोई भी बड़ा और छोटा नहीं होता, जो डरता नहीं उसी की जीत होती है। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में CUET UG का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है 2022 के लिए, उसके general Test ki taiyari kaise karein, ठीक है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी बताएंगे जैसे अगर उस स्ट्रेटजी से आप तैयारी करते हैं तो general Test में आपका स्कोर अच्छा होने वाला है। सबसे पहले आप सभी को बता दें कि general Test में यहाँ ये दो स्टार जो लिखे हैं हमने, इसका मतलब समझा देते हैं आप सभी को, ठीक है। तो देखिए, तीसरा सेक्शन CUET का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें होगा general Test का। general Test में आपके यहाँ पर लिखा है 60 questions to be attempted out of 75, मतलब 60 क्वेश्चन 75 क्वेश्चन में आपको करने होंगे, 75 दिए जाएंगे, 60 करने होंगे। और टाइम कितना रहेगा, टाइम ड्यूरेशन कितना होगा, 60 मिनट का, मतलब एक क्वेश्चन के लिए लगभग आपको एक मिनट का टाइम दिया जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि इस general Test में क्या-क्या पूछा जाएगा या फिर इसके कितने पार्ट हैं, ठीक है। तो मुख्य रूप से जो हमने एनटीए की वेबसाइट से निकाला है उसको एकदम सिंप्लीफाई यहाँ पर करके आपको सामने ला रहे हैं। उसमें general Test के मेन जो है चार पार्ट हैं। पहला पार्ट जीके, दूसरा करंट अफेयर्स, फिर रीजनिंग और आपका मैथ, ठीक है। अब सवाल उठता है कि इसमें क्या पूछा जाएगा और कहाँ से पूछा जाएगा और कितना पूछा जाएगा। जब आपको ये जानकारी हो जाएगी तो तैयारी कैसे करना है ये अपने आप पता चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं जीके। तो देखिए, जीके में लगभग वही जीके पूछा जाएगा जो आप पर जो है अदर एग्जाम्स की तैयारी के लिए करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर पूछा जाएगा इंडियन हिस्ट्री, भारतीय इतिहास, ठीक है, ज्योग्राफी, भूगोल पूछा जाएगा, और इंडियन पॉलिटी मतलब भारत का जो मतलब राजनीति शास्त्र है ये पूछा जाएगा, और इकोनॉमिक्स से थोड़े से मतलब जानकारियों का पूछा जाएगा, आ, मतलब जनरल साइंस से क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन इससे आएंगे। अब यहाँ पर सवाल उठता है यदि इसका भी डिटेल में सिलेबस मिल जाए तो हम उसकी जो है तैयारी करना स्टार्ट कर दें। तो कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, हमारे चैनल पर आपको इसका डिटेल में सिलेबस मिलेगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ करंट अफेयर्स की बात आती है तो करंट अफेयर्स में कितना पढ़ना पड़ेगा, तो लगभग देखिए 8 से मैं 10 महीने पीछे का करंट अफेयर्स आप सभी को बता रहा हूँ, ठीक है। और जब इसका एग्जाम होगा जुलाई में, उससे 8 से 10 महीने पीछे का आपको करंट अफेयर पढ़ना होगा। मतलब जुलाई मतलब सातवां महीना होता है तो 7 महीना तो यही हो गया। उसके बाद अब एक बैक करेंगे दिसंबर, फिर बैक करेंगे नवंबर, फिर बैक करेंगे अक्टूबर। अक्टूबर से लेकर आप यहाँ तक का करंट अफेयर्स तैयार करिए। सवाल उठता है तैयार कैसे करें, तो देखिए कोई भी चैनल हो जो करंट अफेयर की अच्छी तैयारी कराता है, या फिर यदि आप हमारे चैनल से करना चाहेंगे तो हम तो कराएंगे ही कराएंगे। तो उसमें वीक का जो होता है मतलब वीकली करंट अफेयर्स आप पढ़िए, क्योंकि प्रतिदिन पढ़ेंगे तो इतना ज़्यादा मटेरियल्स हो जाएगा कि और इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनेंगे भी नहीं। जो 60 क्वेश्चन है इसमें लगभग 40 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग से ही हो जाएगा। अब बेस क्वेश्चन में बढ़ जाएगा जीके और करंट अफेयर्स। तो अगर आप प्रतिदिन करंट अफेयर्स को टाइम देंगे तो और सब्जेक्ट में आपका जो है दिक्कत हो जाएगा। इसलिए ऐसे चैनल को पकड़िए या ऐसे तैयारी करिए जिसमें आपका वीकली करंट अफेयर्स मतलब कि मिलता हो, ठीक है। और जीके के लिए सिलेबस हम आपको बताएंगे और उस तरह से तैयारी करिए जिस तरह से हम आपको की तैयारी कराएंगे, ठीक है। अब बात आती है रीजनिंग की, तो आप रीजनिंग जो है आपको रीजनिंग का पहले सिलेबस जानना होगा कि रीजनिंग में क्या-क्या पढ़ना है, फिर उसके अकॉर्डिंग इसकी तैयारी करना है, ठीक है। तो सिलेबस हमारे चैनल पर पहले से अपलोडेड है, आप सर्च करिए मतलब कि CUET मतलब CUET रीजनिंग syllabus, हमारे चैनल का नाम डाल दीजिए scope360 आ जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और फिर इसके बाद मैथ में क्या पढ़ना है, तो इसके लिए भी हमारे चैनल पर मतलब वीडियो अपलोड है, आप यही चीज़ डाल दीजिए तो इसका सिलेबस मिल जाएगा। और सिलेबस मिल जाएगा तो देखिए आपको बहुत हाई फाई नहीं पढ़ना है, यहाँ पर सिंपल चीज़ें मैथ में पढ़ना, जैसा कि उसने मतलब साफ साफ लिखा है, हाई मैथ यहाँ पर आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। general Test में हाई मैथ नहीं पूछा जाएगा, उसने बोला है एट लेवल, एट ग्रेड तक कहा है, तो आठवीं तक पूछा जाएगा। तो हमने सिलेबस अपलोड कर दिए हैं, आप जो है हमारे चैनल से सिलेबस को पहले जान लीजिए। अगर जो है नहीं आपको पता है तो मैंने बताया ना कैसे आपको अपलोड करना है, अपलोड कर लीजिए, तो फिर आप यहाँ पर अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। और एक बात ध्यान दीजिए, आपके तीन सेक्शन हैं CUET UG 2022 के लिए, जिसमें पहला जो है आपका लैंग्वेज का है, दूसरा जो है आपका डोमेन का है, और तीसरा है जो आपका general Test का है। तो पूरे तैयारी करने के लिए आपको तकरीबन आठ घंटे प्लस का मतलब टाइमिंग देना होगा, यदि आपको अच्छी यूनिवर्सिटी में मतलब कि एडमिशन लेना है तो। आठ घंटे के टाइमिंग में जो आपका मतलब कि लैंग्वेज वाला है उसको तकरीबन एक से डेढ़ घंटे का टाइम दीजिए, इतना देंगे पर्याप्त रहेगा अगर आप अच्छे से समझने मतलब पढ़ते हैं उसको तो, ठीक है। तो और उसके बाद जो है आपका दूसरा डोमेन का जो होता है उसमें लगभग तीन से पाँच घंटे आप टाइम दीजिए। डोमेन में आप जो है तीन से पाँच घंटे जब तक टाइम नहीं देंगे तब तक आपका डोमेन क्लियर नहीं होगा। वैसे भी आप डोमेन जो क्लास ट्वेल्थ का पढ़े हैं वही पूछा भी जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो है general Test की बात करें तो इसमें भी लगभग दो से तीन घंटे क्यों आपको टाइम देना ही पड़ेगा। क्यों देना पड़ेगा? क्योंकि आप देख लीजिए इसका सिलेबस ही इतना लेंदी है, अगर आप नहीं देंगे तो आपका तैयारी नहीं होगा। अब इसमें दो से तीन घंटे में ज़्यादा क्या किस में टाइम देना है, रीजनिंग में, मैथ में, ठीक है। और जी के आपको आधे घंटे डेली पढ़ना है। और करंट अफेयर्स के लिए मैंने बोला कि वीकली तैयार करिए और उसको जो है दो दो दिन पर रिवाइज करते रहिए। तो ये स्ट्रेटजी यदि आप लगाते हैं तो I hope कि आपको यूजी Entrance Exam जो CUET का है वो आपको टॉप यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करने में काफ़ी हेल्प करेगा। और हमारे चैनल के द्वारा आपको जो भी चाहिए वीडियो में कमेंट करिए, मैं आपको जो है उस तरह से तैयारी कराने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।